नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ट्रेडिशनल जाइका में और आज हम बनाने जा रहे हैं ये डेलिशियस वाला चिकन बिर्यानी तो आई है इसे बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले ही मैं ली हूँ यापे आधा के लोग चिकन मैं थोड़ा करके और इसको साइड में रखते हूं इसमें एक चमच हल्दी पाउडर स्वाद अनुसान नमक है एक चमच लाल मिच पाउडर चार चमच दही और मैं यहाँ सन्राइस का बिर्यानी मसाला यूज़ कर रही हूँ आप चाहिए तो कोई भी कमपनी का बिर्यानी मसाला यूज़ कर सकते हैं एक चमच बिर्यानी मसाला डाल रही हूँ अब निम्बु को आधा काटके उसका रस यहाँ पर मिला रही हूँ तीर्चे मैं इतना अधर ग्लासन का पेस्ट टाल रही हूं इसे अच्छे से मिला ले और इसे मैरिनेट होने के लिए आधी घंटे के लिए छोड़ दे अब मैं बिर्यानी की राइस के लिए यहां बासमिती राइस ले रही हूं मैं इसका दो ग्लास पानी से इसको अच्छे से वाष कर लाउगी देखे में राइस को यहां आच्छे से वाष कर ली हूं इसका जितना भी स्टार्च था आपनी डालके ईसको थोड़ दिर. के लिए भीगने के लिए छोड़ते अब एक कढ़ाई ले ले और उसमें पानी डाल दे अब जितना चावल लिये हैं उसके जस डबल पानी डालना है मतलब मैं यहां दो ग्लस चावल ले थी तो मैं चार ग्लस पानी डालूगे उसको थोड़ा सा गरम होने के लिए दे और उस नमक आता है, एक इंच दाल ची नहीं डाल रहे हूं, चार पिस अलाई ची डाल रहे हूं, चार पिस लॉंग डाल रहे हूं, जावित त्री, एक तीज पत्ता, एक स्टार, और यह केवडा जल, तो मैं एक चम्मल जैसा केवडा जल राल रहे हूं, अब इसको ढग दे और पानी में एक बॉयल आने दे, देखिए आपका चावल भी फुलके रेडी हो गया है, और यहां एक बॉयल भी आ गया है, अब आपको चावल को पानी से चान के इसम आप चम्मच ना चलाए, इसको इस तरह से हिला दे ताकि वो नीचे अच्छे से सेटल हो जाए, आपको चम्मच जालने के जरुत नहीं है नहीं तो चावल तूट जाएगा, और इसको जो चावल का सुंदरता है वो खराब हो जाएगा, इसको ओपर से ढग दे, और इसको तो इसका चार टुकड़ा हो जाएगा, और चावल के अंदर एक वाइट से एक लेयर बन जाता है, उपर से वो हलका ट्रांसपरेंट हो जाता है, यह चावल पॉफेक्टली पक गया है, अब इसका पानी को छान लेंगे, और चावल को अलग से खुले जगा पे छोड़ दे देखिए मैं ऐसे उसको वाश कर ले रही हूँ, अब एक खुला बरतन में मतलब थाली या कोई बड़ा बरतन में चावल को फैला के रखते, आप कोशिश कर रहें कि पंखा के नीचे रख दे तो वो जादा अचा बटर होता है, अब मैं वहीं सीम कढ़ाई ली हूँ और अ नहीं की थी मैं इसको बस कड़ाई में बॉयल करें की हूँ और इसको हलका से फ्राइ कर लेंगे ताकि यह उपर से हलका शैलो फ्राइ हो जाए, देखिए आपका आलू अच्छे से फ्राइ हो गया है, यह हलका से रेडिश देक रहा है, अब इसको देल से चान के निकाल ले अब हम उसी से मॉयल में ओनियन को फ्राइ कर लेंगे, जिसे हम परिस्ता बनाने के लिए यूज करेंगे, और यहां पर मैं प्यास को जो है लंबा लंबा काट ली हूँ, इसको अब हलका से ब्राउनिश में फ्राइ करना है, देखिए जो आपका यह प्यास आना यह अब फ करना मुश्किल हो जाएगा, और फ्लेम को बंद करते ही इसको दीरे दीरे च्छान के निकाल ले, प्यास को हम एक टीशू पेपर में निकालेंगे, ताकि जो इसका एकसे जॉयल है वो ड्रेन आउट हो जाए, और कढ़ाई में थोड़ा सा प्यास को छोड़ देंगे, बनाना है, जिसको अच्छे से मिला ले, ऐसे मेरिनीट की हवा हो चिकन को डाले, अब इसको हाइफ फ्लेम में ही तहकी ठक के पकाये, ताकि यह पक पीजाए, और हाइ फ्लेम में इस λिए पकाना है, ताकि जो ये चिकन हना वो जूसी रहे है, पकाने से छिकन अंदर से तोड़े दिर तक चिकन को पकाने के बाद इसमें फ्राइ किया हुआ जो आलू था उसको डाल दे क्योंकि इसी स्टेज में आलू को भी पकना है और चिकन को भी पकना है दोनों बराबरी से पका होना चाहिए इसको ढखती हूं मैं और ढखके ही पकाए इसको 15-20 मिनिट बाद पर चर्छेख कर लें अब भी पश्यक्ता है और चिकन पक पक चुक अब इसमें राइस को पढहे बादे की चाहिए आना आंगे में थाफ्राइञ परक रेंस आई बसको अभी आओ बोलती है इसको डाल दे, उसके उपर से एक चमच बिर्यानी मसाला डाले, अब मैं इसमें थोड़ा से फूड कलर डाल रही हूं, मैं यलो कलर का फूड कलर डाल रही हूं, और ग्रीन कलर का फूड कलर डाल रही हूं, यह बहुत कलर फूड कलर डाल रही हूं, यह बहुत कलर दिखता है चमच चोड़ा डाल रही हूं और दो बुंद रहा है कि मीठा इतर चाल हां यह पात्ठीम इरा राख राखे ayam यहाँ पे थोड़ा सा आटा था उसको मैं लगा दी हूँ ताकि उसका पूरा पूरी वो दम पे पके और यहाँ पे मैं इसको 20 मिनिट के लिए दम पे पकाई हूँ और अब यह देखिए मैं आप इसका लीड खोल के दिखाएं तो देखिए आप यह कितना अचे से पक गया है और इतना सुन्दर दिख रहे हैं बहुत अच्छी खुश्बू भी आ रही है आप इसे घर पे जरूर बना के ट्राइ करें और हमें कमेंट करके जरूर बताए कि आपका बिरियानी कैसा बना है और आप इस तरह से बिरियानी बिनाएंगे तो डिफिनिटली आपको बहुत बिरियानी भी खाना बंद कर देंगे इसके साथ में राइता को सुर्फ करें और यह देखिए आपका गरम गरम बिरियानी बनके रडी है आप लोग हमारे चैनल को जादे से जादा सपोर्ट करें और जादे से जादा शेयर करें आप लोग के प्यार और सपोर्ट से ही हम आ बहुत बहुत धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ,